हाई स्टुडेंट्स गुर मानिंग अलोफ यू हवी जी अपड़े टॉर्शन वारू चैप्टर्स ना बे त्रोन लेक्चर्स आगर जोया छे तो टॉर्शन नी डेफिनिशन आपड़े जोय हती कि कोई पन वर्क्षॉप छे तो एमा जे रहे अपड़े एनरजी ट्रांसफर कराओ माटे जे शाफ्ट होय छे तो शाफ्ट ना छेड़े जे पूली छे तो पूली ने उपर जे टर्निंग फोर्श जे रहे आफवामा आव जे ओके एनरजी आपड़े टार्क जोय होतू टर्निंग जे मॉमेंट छे एनरजी आपड़े ट्विस्टिंग मॉमेंट पन कही सक्या छे एनरजी एक्विजन जोय होतू कि T is equal to P into 2R ओके पड़े एनरजी आपड़े सियर ट्रेन एनरजी थोड़ी माहिती मेड़ी हती पोलार मॉमेंट ओफ इनरजी आने डाफिनेशन्स तैना एक्विजन्स जोय होतू ओके हवे जे टॉर्षन नो जे एक्विजन्स हतू एनना पर्थी कईरी ते आपड़े एक्विजांपल फाइंड करवाना छे एनना वीस थोड़ी माहिती आपड़े आगना लेक्चर्स मा मेरवी चुकेया थी है एक बे मैथर्षना आपड़े एक्विजांपल पन जोया थे हवे आपड़े नेक्स्ट मैथर्षनो एक एक्विजांपल जोय सू के 150 rpm तथा 100 kW माटे शाफ्ट नो व्यास सोदो महत्तम कर्तन प्रती बढ़ 50 N प्रती mm नो स्क्विजांपल छे ओके तो हवे आपड़े जुए कि P आपने आपड़े लू छे 100 kW ओके P मतलब जे पावर आपने आपड़े लू छे 100 kW, N मतलब के जे शाफ्ट जे छे ए रोनिंग कॉंडिशन मा होई छे तो केटला rpm फोरे छे ए आपने आपड़े लू छे 105 rpm, फेक्टर ओफ शेफ्टी FOS जे आपने Fs आपने आपड़े लू छे 50 N प्रती mm नो स्क्वेर आपने आपड़े लू छे अहिया आपने N नी वेल्यू आपड़े लू छे तो अहिया आपड़े सू find करवानू छे T, T मतलब torque, torsion तो torsion जेर आपड़े find करवानू छे तो P नी वेल्यू आपड़े अहिया मुखी सू 100 इन्टू 10 देश्टू 3 is equal to 2 pi into 150 इन्टू T divide by 60 माटे T is equal to 6366.19 Newton प्रतिमीटर माटे T is equal to 6366.19 into 10 देश्टू 3 Newton into mm हवे सूछे के जे torque आपड़े find करे उछे तो एनू भी जू equations आपड़े जोई सू कि T is equal to pi by 60 into fs into d raise to 3 हवे आपने torque नी value माड़ी गई जे तो T नी जे value छे 6366.19 into 10 raise to 3 is equal to pi by 6 into 50 fs जे आपने आपेलो छे into d raise to 3 हवे जे d raise to 3 नी आपने value मार से 648454.78 हवे आपड़े जे गण आपने आपेलो छे तो d जे ए छे एनी आपने value मार से 86.55 mm ओके तो अहिया जे एक्जांपल आपेलो छे तो एक्जांपल्स पर थी आपड़े कई रीते कया equation नो यूज करवानों छे कई मैठन न यूज करवानों छे अन्य एना पछी आपड़े जे diameter जे find करवानों छे ए कई रीते आपड़े सोजी सु ए आपड़े equations पर थी आपड़े value जेरे put करी सु तो आपने मर से हवे सुझे के 200 mm व्यास ना शाफ्ट ध्वारा वहन थतो टॉर्क शो दो मान्य करतन प्रती बनी किमत 50 N प्रती mm रेश्टू स्क्वेर लेवानी छे आपड़े तो हवे सुझे के D is equal to 200 mm आपने आपेलू छे F is equal to 50 N प्रती mm रेश्टू स्क्वेर आपेलू छे तो T is equal to pi by 63 into F is into D raise to 3 आपने आपेलू छे एक बिजो आपड़े एक्जांपल जोईसु तो बिजे एक्जांपले मां आपने जोईसु का आपड़े कही रीते find करवानी छे जे value आपने आपेली छे ए वैल्यून आपड़े कही रीते पूट करवाने छे equations मां अने कही रीते चे आपड़े D नी चे वैल्यू छे T चे चे आपड़े सोधवानों छे तो कही रीते सोधी चुँँ तो जोई आपड़े के D आपने आपेलू छे D is equal to 200 mm आपने आपेलू छे F is equal to 50 newton into mm2 आपेलो छे तो T is equal to pi by 60 into F is into d raise to 3 अहिए आपड़े जुईए आपने pi by 60 आपेलू छे Fs नी जी वैल्यू छे आपने 50 आपेली छे into d raise to 3 आपने आपेलू छे बस्तोनो गन अहिए आपड़े सु find करानू छे T तो अहिए जी वैल्यू आपड़े मुखी सु 5 by 63 into 50 into 22 आपने आपने मर्शे 78.53 into 10 raise to 6 newton into mm तो T is equal to 78.53 into 10 raise to 3 newton into mm तो हवे आपड़े सु छे के जे कई भी एक्जांपल्स जे छे एनने आपड़े कई रीते find करवाना छे कई रीते equation मा पूट करवाना छे जे कई भी वैल्यू आपने आपेली छे ए equations मा मुखी अन्ने एनना पछी आपड़े सु find करवानू छे ए बदू धारी लेवानू छे आपड़े एनना पछी न जे एक्जांपल्स जे ए सेम टू सेम आवी रीतेच छे के डी आपने डायामीटर आपेलो हसे शाप्ट जे केटला रनिंग कंडिशन मा छे ए एटला आर्पीम आपने आपेला हसे सेर्क्शन हो एक्चेंघेंगर् सेक्शन हो जे ये बद्वाज सेक्शन हो से एमा आपड़े अविजे और डी अरी आपड़े सुंह आपके अपड़े बया में थऑना थं डिफार्ण डिफरन्सлом आप्ट्यारे जोई चुक्या गछी है तो जे कई भी examples छे तो आपने जे examples माँ जे value आपेली हसे तो example माँ आपने specify करेलो हसे कि आपने D आपेलो छे एनो जे N आपेलो हसे, एनो जे लंबाई जे छे, A हसे, एनो एंगल जे छे ए आपड़े जे रे सोधवान हसे, तो circular sections हसे, त्यारे एनो एंगल कई रिते find करवानू, rectangle sections होए, तो एना माटे कई रिते find करवानू, hollow sections होए, तो एना रेते एना माटे एंगल और twist कई रिते find करवानू, ए आपड़े होवे next lecture माँ जोई सु, so आज ना माटे thank you so much